So hello friends, welcome to Gaurav economic class. देखिए सिंपल सा मैं आपको बताता हूँ कि देखिए अगर आपको कोई भी लेक्चर फाइंड आउट करने में प्रॉब्लम होती है तो मैंने लेक्चर का नाम और उसका पार्ट लिख रखा है, वही आप खोलिए, आप उसका देखिए उसमें लिखा क्या है, पार्ट वन पार्ट टू। अब कोई कोई मुझे कहता है कि सर उसका ये पार्ट नहीं पड़ा, उसका ये पार्ट नहीं पड़ा, मैंने सारे पार्ट डाले हैं, ठीक है ना। आप देखिए तो उसको कम से कम आप क्लियर देखिए क्या लिखा है, पार्ट फाइव क्या है, पार्ट सिक्स क्या है। प्लेलिस्ट में जाइए इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट की, आपको सारे लेक्चर्स मिल जाएँगे, ठीक है ना। तो आप इधर उधर मैसेज इस काम के लिए कम से कम मैसेज ना करिए, ठीक है। आपका कोई डाउट होता है तो आप मुझे मैसेज करिए, ठीक है ना। मैंने प्लेलिस्ट तभी बना दी है, ठीक है। तो हम लोग चलिए स्टार्ट करते हैं, कम बात करते हैं। ए, आ, मैंने पिछले लेक्चर में ये ब्लू बॉक्स कराना मुझे रह गया था, मैं भूल गया था, ठीक है। चलिए इसको बता देता हूँ, फिर इसके बाद लेक्चर स्टार्ट करते हैं। आज ये लास्ट लेक्चर होगा five year plan का, ठीक है। अब देखिए क्या है। हम्म सबसे पहले इस टॉपिक को पढ़ने से पहले रियल जीडीपी और नॉमिनल जीडीपी के बीच में हमें डिफरेंस पता होना चाहिए। रियल जीडीपी और नॉमिनल जीडीपी होता क्या है। देखिए रियल जीडीपी में quantity into price, real GDP का भी फॉर्मूला होता है क्वांटिटी इंटू प्राइस, और प्राइस के ऊपर हल्का सा स्टार लगा देते हैं। और नॉमिनल जीडीपी का फॉर्मूला होता है क्वांटिटी इंटू प्राइस, प्राइस इसको एज इट इज रखते हैं। देखिए सबसे बड़ी बात, जो रियल जीडीपी हमारा होता है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं GDP at constant price. Real GDP में जो प्राइस लिया जाता है वो कांस्टेंट प्राइस लिया जाता है, मतलब कांस्टेंट बेस ईयर का प्राइस लिया जाता है। और नॉमिनल जीडीपी में करंट ईयर का प्राइस लिया जाता है, ठीक है। अब देखिए बात मैं आपको बताता हूँ रियल जीडीपी में क्या होता है। जैसे मान लीजिए सबसे पहली बात बेस ईयर का प्राइस लिया जाता है, रियल जीडीपी में बेस ईयर का प्राइस लिया जाता है। बेस ईयर मतलब वो ईयर जिस साल कोई भी नेचुरल कैलेमिटीज ना आई हो। भाई सिंपल सा मतलब ये होता है रियल जीडीपी में बेस ईयर का प्राइस इसलिए लिया जाता है। बेस ईयर मतलब कैसे कंसीडर करा जाता है, बेस ईयर कंसीडर ऐसे करा जाता है कि जिस साल कोई भी नेचुरल कैलेमिटीज ना आई हो, जिस साल कोई भी नेचुरल कैलेमिटीज नहीं आई होंगी तो उस साल में प्राइस में फ्लक्चुएशन भी नहीं हुआ होगा, ठीक है। तो प्राइस में जब फ्लक्चुएशन नहीं होता है तो उसको हम कांस्टेंट ही मानते हैं एक तरीके से, ठीक है ना। तो रियल जीडीपी में बेस ईयर का प्राइस लेते हैं, बेस ईयर मतलब उस साल को बेस मानते हैं जिस साल कोई भी नेचुरल कैलेमिटीज नहीं आई है, ठीक है। तो सिंपल सा ये लॉजिक है, ये पूछा नहीं जाता है रियल जीडीपी और नॉमिनल जीडीपी में डिफरेंस क्या होता है, ये मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। अब मान लीजिए रियल जीडीपी में टेन क्वांटिटी आपने प्रोड्यूस करी और उसका प्राइस भी कितना था, टेन था, ठीक है। तो रियल जीडीपी आपकी कितनी हो गई, सौ हो गई कि नहीं हो गई। और नॉमिनल जीडीपी भी आपने टेन क्वांटिटी प्रोड्यूस करी थी और इसका प्राइस भी टेन था, तो हंड्रेड आपकी नॉमिनल जीडीपी हो गई। फिर आप मान लीजिए आपने ट्वेंटी क्वांटिटी प्रोड्यूस करी और इसका प्राइस कितना था, दस रुपए था, ठीक है। तो आपकी रियल जीडीपी कितनी हो गई, टू हंड्रेड हो गई। ट्वेंटी आपने प्रोड्यूस करी थी क्वांटिटी, प्राइस उसका था टेन, ठीक है, तो टू हंड्रेड हो गया। और नॉमिनल जीडीपी में आपने क्वांटिटी तो नहीं आपने प्रोड्यूस करी थी, बट प्राइस उनका बढ़ के आज क्या हो गया था, 20 हो गया था, तो 200 हमारी नॉमिनल जीडीपी हो गई थी। तो एक बात बताइए, रियल जीडीपी में हमारी जीडीपी जो 100 से 200 हुई, 100 से 200 हुई, वो किस वजह से हुई? वो हुई हमारा क्वांटिटी के प्रोडक्शन की बढ़ने की वजह से। पहले हमारा क्वांटिटी 10 यूनिट का हम प्रोडक्शन कर रहे थे, अब हम 20 यूनिट्स का प्रोडक्शन कर रहे हैं। और नॉमिनल जीडीपी में हमारी जो जो जीडीपी बढ़ी है वो बढ़ी है प्राइजेस की वजह से। पहले प्राइस दस रुपए था, अब प्राइस बीस रुपए हो गया। तो बोलने का मतलब ये है कि रियल जीडीपी हमारे दिखाता है एक्चुअल में प्रोडक्शन कितना हो रहा है, उसकी वजह से जीडीपी बढ़ेगी, क्योंकि यहाँ प्राइस तो कांस्टेंट रहता है और नॉमिनल जीडीपी में हमारा प्राइस कांस्टेंट नहीं रहता है, ठीक है ना, प्राइस फ्लक्चुएट होता रहता है। तो यहाँ नॉमिनल जीडीपी में हमारी जो जीडीपी बढ़ती है वो महँगाई की वजह से बढ़ती है, प्राइस के फ्लक्चुएशन की बढ़ती है वजह से बढ़ती है। अब आप ही बताइए कौन सी जीडीपी ज्यादा सही है, जो प्राइसेस की वजह से बढ़ रही, महँगाई की वजह से बढ़ रही, या जो क्वांटिटी के प्रोडक्शन की वजह से जीडीपी बढ़ रही वो ज्यादा सही है? तो ऑब्वियस सी बात है रियल जीडीपी ज्यादा सही है, क्योंकि रियल जीडीपी किस वजह से बढ़ती है, क्वांटिटी के प्रोडक्शन की वजह से बढ़ती है, ठीक है ना। तो रियल जीडीपी, और आज के टाइम कोई भी अगर जीडीपी कैलकुलेट करी जाती है तो रियल जीडीपी कैलकुलेट करी जाती है। रियल जीडीपी में प्राइस लेते हैं बेस ईयर का, और बेस ईयर का प्राइस मतलब कि जिस साल कोई भी नेचुरल कैलेमिटीज नहीं आई है, ठीक है, तो उसी में ही चेंजमेंट हुआ है। बेस ईयर ये टाइम टू टाइम बदलता रहता है, base year time to time बदलता रहता है। पहले 1998 था, फिर उसके बाद 2004 हुआ बेस ईयर, फिर उसके बाद 2011 हुआ। तो वही यहाँ लिखा है कि base year for estimating GDP, कौन सी GDP? Real GDP has now been change to 2011। आप रियल जीडीपी कैलकुलेट होगी, मतलब आप समझिएगा, अगर आज आप 10 चीजें बना रहे हैं, आज आप 10 चीजें बना रहे हैं तो उसका प्राइस कब का लेंगे आप? 2011-12 का लेंगे, मतलब बेस ईयर का लेंगे। मान लीजिए यही 10 चीजें 2011-12 में 5 रुपए की थी, तो रियल जीडीपी आपकी कितनी आ गई? 50 रुपए आ गई, ठीक है ना। तो मतलब चीजें तो आज बनाएँगे बट प्राइस कब का लेंगे? बेस ईयर का, मतलब 2011-12 का। तो यही रियल जीडीपी में होता है। रियल जीडीपी में बेस ईयर का प्राइस लेते हैं, और बेस ईयर का प्राइस मतलब कि जो डिसाइडेड रहता है, सीएसओ उसको डिसाइड करता है, वो हम लोगों को नहीं डिसाइड करना होता, वो सीएसओ डिसाइड करता है। मतलब मान लीजिए आपने 10 पार्ले जी के बिस्किट बनाए और प्राइस आपने लिया 2011 का, तो उस हिसाब से आपने कैलकुलेट करी तो आपकी रियल जीडीपी आ गई 50। तो ये आपका दिखाता है कि आपका कितना एक्चुअल में प्रोडक्शन हुआ है। बट नॉमिनल जीडीपी क्या दिखाता है? नॉमिनल जीडीपी अगर आपने 10 चीजें आज प्रोड्यूस करी तो आज ही का प्राइस लीजिए। आज मान लीजिए पार्ले जी बिस्किट का प्राइस दस रुपए हो गया, तो नॉमिनल जीडीपी कितनी हो गई आपकी? सौ रुपए हो गई, क्योंकि दस चीजें आपने प्रोड्यूस करी थी और प्राइस भी आज ही का आपने लिया, तो आपकी नॉमिनल जीडीपी कितनी हो गई? सौ रुपए हो गई। तो नॉमिनल जीडीपी क्यों बढ़ती है? प्राइसेस की वजह से। प्राइसेस में फ्लक्चुएशन होता रहता है, ये प्राइस कम भी हो सकता है, बढ़ भी सकता है, बट रियल जीडीपी हमारी एक्चुअल प्रोडक्शन की वजह से बढ़ती है, क्योंकि प्राइस यहाँ तो कांस्टेंट रहते हैं। तो वही हम मैं चेंजमेंट बता रहा हूँ कि रियल जीडीपी में चेंजमेंट हो गया है, अब से बेस ईयर 2011-12 लिया जाएगा, 2004-5 नहीं लिया जाएगा। This has push GDP growth, ये जो हमारा बेस ईयर बदला है इसकी वजह से हमारी जीडीपी ग्रोथ काफी ज्यादा बढ़ गई है।
जीडीपी ग्रोथ 2013-14 में 6.9 परसेंट बढ़ी थी, जो कि पहले 4.7 परसेंट थी। मतलब कि अगर हम पहले 2004-5 के बेस ईयर को लेके कैलकुलेट करते थे जीडीपी, तो हमारी जीडीपी आती थी कितनी, 4.7 परसेंट। अब हम 2011-12 के बेस ईयर को लेके करने लगे हैं तो अब हमारी जीडीपी आती है 6.9 परसेंट। तो बेस ईयर को चेंजमेंट करने से रियल जीडीपी में काफी ज्यादा चेंजमेंट आया है। बोलने का ये मतलब है रियल जीडीपी नॉमिनल जीडीपी का मैंने कॉन्सेप्ट आपको समझाया है, वीडियो प्लेबैक करके आप फिर से देख सकते हैं, ठीक है। रियल जीडीपी बोलते हैं जीडीपी एट कांस्टेंट प्राइस और नॉमिनल जीडीपी बोलते हैं GDP at current price. Nominal GDP में करंट ईयर का प्राइस दिया जाता है और नॉमिनल जीडीपी में करंट ईयर का प्राइस लिया जाता है, रियल जीडीपी में कांस्टेंट ईयर या बेस ईयर का प्राइस लिया जाता है। रियल जीडीपी में हमारा जो जीडीपी बढ़ती है वो एक्चुअल प्रोडक्शन की वजह से बढ़ती है, नॉमिनल जीडीपी में जो हमारा जीडीपी बढ़ती है वो प्राइसेस की वजह से बढ़ती है, महँगाई की वजह से बढ़ती है, इन्फ्लेशन की वजह से बढ़ती है, ठीक है ना। चलिए आइए अब जो हमारा रह गया था वो खत्म करते हैं, ठीक है। हाँ, failures of planning in India. Planning की अच्छी बातें तो हम लोगों ने पढ़ ही ली थी, अब फेलियर्स पढ़ते हैं। फेलियर सबसे पहला एब्जेक्ट पॉवर्टी, बहुत ही ज्यादा बिल्कुल भयंकर पॉवर्टी। बिल्कुल प्लानिंग जो हुई थी, प्लानिंग सबसे पहली बात कब स्टार्ट हुई थी हमारे इंडिया में, 1951 में। 1951 में स्टार्ट हुई और 2017 में खत्म हुई। 2017 में खत्म खत्म तो 2015 में मोदी जी ने कर दी थी, बट 2017 तक उसका टाइम पीरियड था, ठीक है। एब्जेक्ट पॉवर्टी मतलब बहुत ही ज्यादा भयंकर पॉवर्टी थी, एलिवेशन ऑफ पॉवर्टी। देखिए हमारा जो प्लानिंग में सबसे उसका मेन फोकस क्या था, गरीबी को खत्म करना है, पॉवर्टी को एलिवेशन करना है। सेंट्रल थीम, किसी भी आप प्लानिंग को देखेंगे तो उसका मेन थीम क्या था कि गरीबी को हटाना है। But there this is where we stand. But आज के टाइम भी 21% हमारी ऐसी पॉपुलेशन है जो आज भी गरीबी में रह रही है, पॉवर्टी लाइन में रह रही है। मतलब ये 21% ऐसी पॉपुलेशन है जिसके पास एसेंशियल ऑफ लाइफ नहीं है, मतलब फूड, शेल्टर और क्लोथिंग नहीं है। फूड, शेल्टर, क्लोथिंग मतलब बेसिक चीजें नहीं है, रोटी कपड़ा मकान, रोटी शेल्टर और क्लोथिंग नहीं है। अमेजिंगली नियरली 50% और इनमें से 21.9% 50% ऐसे हैं जो कि क्या कहते हैं एब्सोल्युटली पुअर हैं in the world are living in India. मतलब देखिए क्या लिखा है, amazingly nearly 50% of those who are absolutely poor in the world. मतलब दुनिया भर में जो एब्सोल्युटली पुअर है, 50% लोग एब्सोल्युटली पुअर है, वो कहाँ रह रहे हैं, इंडिया में रह रहे हैं, बताइए। तो ये प्लानिंग का ये रिजल्ट था, ये प्लानिंग का रिजल्ट था कि दुनिया में जो 50% एब्सोल्युटली पुअर है वो कहाँ रह रहे हैं, इंडिया में रह रहे हैं। ये प्लानिंग का रिजल्ट था। मतलब देखिए प्लानिंग में इतना पैसा खर्च हुआ और ये सब चीजें रिजल्ट निकल के आया, ठीक है। दूसरा देखिए हाई रेट ऑफ इन्फ्लेशन, महँगाई बहुत ज्यादा हो गई, महँगाई बहुत ज्यादा हो गई। By and large we have failed to tackle inflationary spiral. Inflationary spiral मतलब क्या होता है? इन्फ्लेशनरी स्पाइरल मतलब होता है कि हम इन्फ्लेशन से घिर जाते हैं। हमारी अगर मान लीजिए कोई चीज़ अगर महँगी बनती है, आप मान लीजिए जैसे कि रॉ मटेरियल आपको अगर महँगा मिला, रॉ मटेरियल आपको मतलब जैसे मैं बोल देता हूँ, हाँ, किसी भी कंपनी में, किसी भी कंपनी में अगर कोई गुड्स महँगा बनता है, कोई भी अगर गुड्स महँगा बनता है, तो क्या होता है कि जो वहाँ काम करते हैं लेबर, वो हाई वेजेस की डिमांड करते हैं। जब हाई वेजेस की वो डिमांड करने लगते हैं तो हाई वेजेस तो उनको देना ही पड़ेगा प्रोड्यूसर को। हाई वेजेस के देने की वजह से प्रोड्यूसर क्या करता है, चीज़ों के दाम बढ़ा देता है। जब चीज़ों के दाम बढ़ा देता है तो क्या हो रहा है, जो हमारा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ने की वजह से क्या हो रहा है, चीज़ों के दाम बढ़ रहे हैं कि नहीं बढ़ रहे हैं। अब जब चीज़ों के दाम बढ़ते हैं तो ऐसे स्पाइरल चलता रहता है, मतलब एक चीज़, एक चीज़ के महँगे होने की वजह से कई सारी चीज़ें महँगी हो जाती हैं, ठीक है ना। तो इन्फ्लेशनरी स्पाइरल इसी को बोलते हैं कि एक, एक चीज़ महँगी हुई और दूसरी काफ़ी चीज़ें उससे अफेक्ट होके और भी वो कॉस्टली हो गई, बहुत ज़्यादा महँगी हो गई। इससे क्या होता है, रियल इनकम लोगों की बहुत ही ज़्यादा कम हो जाती है। अब एक सिंपल सी बात बताइए आप, आप मान लीजिए पहले आप सौ रुपये महीने का कमाते थे, ठीक है, तो आप क्या कहते हैं दो किलो एप्पल ले लेते थे, टू के जी ऑफ एप्पल ले लेते थे, ठीक है, टू के जी ऑफ एप्पल ले लेते थे भाई, एक के जी फिफ्टी का मिलता है। बट आज के टाइम, आज के टाइम वन के जी ऑफ एप्पल सौ रुपये का हो गया, वन के जी ऑफ एप्पल सौ रुपये का हो गया। तो आज के टाइम आपका पूरा पैसा कहाँ जा रहा है, आज के टाइम पूरा पैसा आपका वन के जी ऑफ एप्पल को खरीदने में जा रहा है। तो जब वन के जी ऑफ एप्पल आप खरीदेंगे तो दूसरी चीज़ की डिमांड कर ही नहीं पाएँगे। जब दूसरी चीज़ की आप डिमांड नहीं कर पाएँगे तो डिमांड कम होगी। आपकी इनकम देखिए, जो आपकी रियल इनकम है वो भी आपकी कम हो गई। रियल इनकम क्या होती है, रियल इनकम में आप इन्फ्लेशन जो महँगाई है उसको माइनस कर दीजिए, आपकी रियल इनकम नॉमिनल इनकम में इन्फ्लेशन को माइनस कर दीजिए, वो आपकी रियल इनकम निकल आएगी, ठीक है। तो आप देखिए महँगाई बढ़ने की वजह से आप काफ़ी चीज़ों की डिमांड नहीं कर पा रहे, तो आपकी एक जो इनकम है, रियल इनकम है, इन्फ्लेशन की वजह से क्या हुआ, महँगाई की वजह से क्या हुआ, अब आप काफ़ी चीज़ें कम खरीद पा रहे हैं और इसकी वजह से आप डिमांड नहीं कर रहे हैं, आपकी इनकम बहुत ज़्यादा कम हो गई और एक इकोनॉमिक डिवाइड हो जाता है, हैव्स एंड have not, अमीर और गरीब के बीच में। First plan the only exception when price level slide down, मतलब पहला ही ऐसा प्लान था 1951 से 56 ऐसा टाइम पीरियड था जब प्राइजेस चीज़ों के कम हुए थे, ठीक है ना। बट बाकी सारे टाइम जितने भी प्लान हुए, दो से जितने भी प्लान हुए, five year plan, जितने फर्स्ट five year plan को जितने भी प्लान हुए उसमें सब में प्राइस बढ़े ही हैं, प्राइस महँगाई ही हुई है, ठीक है ना, महँगाई हुई है, बाकी सब में महँगाई हुई है। But first five year plan ऐसा प्लान था जिसमें थोड़ा हमें लगा था कि हाँ थोड़ा सस्ता हुआ है, चीज़ें दाम घटे हैं चीज़ों के। अनएम्प्लॉयमेंट क्राइसिस, बेरोजगारी बढ़ गई है, ठीक है। While more and more opportunities of employment have been generated, हमारी कंट्री में कई सारे रोजगार के अवसर तो पैदा हो रहे हैं, बट चैलेंजेस ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट भी बढ़ते जा रहे हैं, सब्सिडाइज नहीं हुए, चैलेंज, बेरोजगारी खत्म नहीं हुई। At the end of the first plan, मतलब 1951 से 55, जो 1951 से 55 का टाइम पीरियड था उसमें 53 लाख उस समय लोग बेरोजगार थे, और ये नंबर बढ़ के कितना हो गया, ये नंबर बढ़ के 4 करोड़ हो गया at the end of the eleventh plan. Eleventh plan के आखिरी तक ये हमारा 4 करोड़ हो गया। मार्च 2016 में हमारे 4.35 करोड़ लोग बेरोजगार थे। इसकी वजह से क्या है, इसकी वजह से भाई क्या होगा, सोशल अनरेस्ट होगा, लोगों में हड़कंप मचेगा, threatening of growth process, growth process के लिए खतरा है, इतने लोग ज़्यादा अनएम्प्लॉयमेंट थ्रेट होगा, थीफ लोग, चोर बनेंगे लोग, काफ़ी ज़्यादा चीज़ें होंगी, ठीक है ना। तो ये हमारी कंट्री के लिए एक ड्रास्टिक सिचुएशन है। ये प्लानिंग के फेलियर्स हैं। पहला मैंने बता दिया आपको पॉवर्टी बहुत ज़्यादा थी, दूसरा इन्फ्लेशन महँगाई बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, तीसरा मैंने बताया अनएम्प्लॉयमेंट बेरोजगारी बहुत ज़्यादा बढ़ गई, इनएडिक्वेट इंफ्रास्ट्रक्चर, इंफ्रास्ट्रक्चर भी हमारा अच्छा नहीं है, सोशल हो या इकोनॉमिक हो दोनों ही अच्छे नहीं है। Development of infrastructure including development including power, road, dams, bridge, school, hospital continue to inadequate. आज के टाइम भी हमारा रोड डैम उतने अच्छे नहीं है, जबकि 67 ईयर्स हो चुके हैं प्लानिंग के। Actual growth has failed to match the target growth. जो हमारे टारगेट हमने हर साल रखे थे, जो हमने टारगेट रखे थे हर साल, उस वो आज भी कम रह गए, हम एक्चुअल में उतना अचीव नहीं कर पाए, ठीक है ना। शॉर्टेज ऑफ पावर, आज के टाइम भी बिजली की कई जगह बिजली की बहुत समस्या है और कांस्टेंट है। देखिए आज के टाइम बिजली भी बहुत बड़ी क्या है, एक समस्या है, सीवियर सीरियस कांस्टेंट है। सीरियस कांस्टेंट मतलब सीरियस एक लिमिटेशन है in the overall process of the growth and development. अगर आज के टाइम हमारी बिजली नहीं होगी, कई गाँव ऐसे हैं जहाँ आज के टाइम बिजली नहीं, और आपको पता है ज़्यादातर हमारी पॉपुलेशन गाँव में ही लाई करती है, तो अगर वहाँ बिजली नहीं है तो कैसे उनका आप वेलफेयर करेंगे, कैसे आप ग्रोथ प्रोसेस, कैसे आप डेवलप करेंगे रूरल एरियाज को। तो ये सब चीज़ें इनएडिक्वेट इंफ्रास्ट्रक्चर है। स्क्यूड डिस्ट्रीब्यूशन, स्क्यूड मतलब होता है अनइक्वल, स्क्यूड मतलब क्या होता है अनइक्वल। आज के टाइम भी हमारा इकोनॉमिक हो या सोशल हो, अनइक्वल इनइक्वलिटी है, ठीक है। In ironically there has been the principal failure of the planning in India, widening economic and social inequality. अब देखिए compel the government to offer reservation. अब देखिए इतनी ज़्यादा इनइक्वलिटी है समाज में, तो इसी वजह से गवर्नमेंट को क्या देना पड़ा, रिजर्वेशन देना पड़ा इकोनॉमिकली और सोशली वीकर जो सेक्शन है सोसाइटी के। लोग कहते हैं रिजर्वेशन क्यों दिया, क्योंकि इस, इस वजह से रिजर्वेशन दिया जो इनइक्वलिटी है, कोई बहुत ज़्यादा अमीर है, कोई बहुत ज़्यादा गरीब है, तो जो बहुत ज़्यादा गरीब है उसको अमीर के एक लेवल तक लाना है, तो इसलिए उसको रिजर्वेशन दिया, थोड़ी हेल्प करी गवर्नमेंट ने। तो इस वजह से इनइक्वल इस वजह से गवर्नमेंट क्या करती है, रिजर्वेशन देती है, और इस वजह से स्क्यूड डिस्ट्रीब्यूशन को ख़त्म करने की कोशिश, जो अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है उस चीज़ को ख़त्म करने की गवर्नमेंट कोशिश करती है, ठीक है ना। अब तो ब्रीफली क्या बोल सकते हैं, एक मिनट, हाँ लेट ये इसको थोड़ा नॉर्मल, हाँ, briefly as observed an expert team of UNO, United Nation Organisation की एक एक्सपर्ट टीम आई थी, उसने बोला था कि जो इम्प्लीमेंटेशन हुआ है, implementation and enforcement have been the principal shortcoming of planning in India. बोला यूएनओ की जो टीम आई थी उसने बोला कि जिस तरीके से इम्प्लीमेंट करा गया है प्लानिंग, जो नाइनटीन, जो प्लानिंग जिस तरीके से बनाया गया, प्लानिंग जिस तरीके से करी गई, वही सबसे बड़ी फॉल्ट थी। इम्प्लीमेंट बहुत गलत तरीके से उसका हुआ, नहीं तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देती, बट इम्प्लीमेंट बहुत गंदे तरीके से हुआ। Plans have formulated after the good deal of deliberation but the target are not achieved due to inefficient administration. Target हमारे क्यों नहीं अचीव हुए? क्योंकि हमारा एडमिनिस्ट्रेशन उतना इनएफिशिएंट था, डिसऑनेस्टी थी लोगों में, भ्रष्टाचार था, रेड टैपिज्म था, इंटरेस्ट किसी का नहीं था, कोई भलाई नहीं करना चाहता था अपने समाज की, इंडिया की, सब अपना भला देख रहे थे। इस वजह से हमारे प्लानिंग का उतना ज़्यादा अच्छा, देखिए एक चीज़ बहुत अच्छा था, प्लान बहुत अच्छा था, ठीक है ना, बट अचीव क्यों नहीं हो पाया? क्योंकि जितना एडमिनिस्ट्रेशन इनएफिशिएंट था, और एडमिनिस्ट्रेशन मतलब गवर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेशन बहुत ही ज़्यादा इनएफिशिएंट था, तभी तो आज के टाइम प्राइवेटाइजेशन हुआ है। क्यों है प्राइवेटाइजेशन हुआ है? प्लानिंग, एक प्लानिंग जो फेलियर है, प्लानिंग जो फेलियर है, वही तो एक एग्जाम्पल हमारे सामने सेटअप हुआ है कि हाँ अब हमें प्राइवेट सेक्टर की ओर जाना चाहिए, क्योंकि ये जो जितने भी गवर्नमेंट सेक्टर के होते हैं ये सब इनएफिशिएंट होते हैं, ये सब कायदे से काम करते नहीं, डिसऑनेस्टी रहती है, रेड टैपिज्म, भ्रष्टाचारी, टेबल के नीचे से पैसा दो, तो ये सब चीज़ें रहती हैं। तो इस वजह से हमारा जो प्लानिंग है वो इम्प्लीमेंट अच्छे से नहीं हो पाया। आइडिया अच्छा था, आइडिया बुरा नहीं था। It was owing to overall failure. ये सब फेलियर्स की वजह से क्या हुआ, ये सब फेलियर्स की वजह से 1991 के बाद एक गवर्नमेंट ने यू टर्न पॉलिसी लाई, यू टर्न पॉलिसी लाई, ठीक है, यू टर्न पॉलिसी लाई, जिसको हम न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी बोलते हैं, जिसने हमारी इकोनॉमी को काफ़ी ज़्यादा चेंजमेंट करा। यू टर्न पॉलिसी बोल दीजिए या न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी बोल दीजिए। न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी में क्या क्या आया था? एलपीजी, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन। इसको हम थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे, इसको हम न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी बोलते हैं। इसकी वजह से आने से हमारी इकोनॉमी में काफ़ी ज़्यादा चेंजमेंट आया, और ये कॉन्सेप्ट उस समय के जो फाइनेंस मिनिस्टर थे मनमोहन सिंह, वो लाए थे, ठीक है ना। तो क्रेडिट गोज टू हिम। और ठीक है, इसको पढ़िए और नेक्स्ट लेक्चर का वेट करिए। और thank you very much, keep watching Gaurav economic classes. Thank you very much.